हेलो प्रेंट्स मैं हुं संगीता और मैं आपने चनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ तो आज आप सभी को हनमान जयनती के हारदिक शुप कामना है और आज हम लोग सेक्टर 9 मंदिर जा रहे हैं हनमान जयनती में वहाँ पर बहुत अच्छे से पूजा होता है तो चलिए चलते हैं और आप भी दर्शन कर लीजिएगा तो यह देखे फ्रेंट्स हम मंदिर पहुँच चुके हैं और यह बाहर का एरिया है यह देखे कितना सुन्दर सजावट है और यह मंदिर के बाहर का एरिया है और यहाँ पर बड़ा सा स्क्रेन लगा है जिसमें अंदर हनमान जी का जो पूजा हो रहा है वो दिखाई दे रहे है और यहाँ पर हनमान जी की मुर्ती रखे हैं यह देखे कितने प्यारे हैं जय श्री राम बिंगनारन हनुमान चलिए अब और अंदर की तरफ चलते हैं और यहाँ पर रास्ते में बहुत सारे चेयर लगे हैं लोगों की बैठने के लिए और आगे चलने पर यहाँ पर प्रशाद का वित्रन हो रहा है सायद खिचडी है और यहाँ पर लोग प्रशा ग्रहन कर रहे हैं आप देख सकते हैं अब और आगे की तरफ चलते हैं और यहाँ पर देखिए कितने सुन्दर सजावट है आगे तो यह देखी लाइट कितने प्यारे लग रहे हैं और पूरा मंदिल के अंदर तक का यह सजावट है आगे आप लॉग में बने रहे और दे और यहां पर हनमान जी को प्रशाद चढ़ाने के लिए मिठाईया होगरा मिल रही है जहां राइनवास यहां पर दुकाने सजी हुई है तो हम यहीं से मिठाई खरिद लेते हैं अंदर चढ़ाने के लिए और पूजा को समान भी खरिद लेते हैं वैसे तो अंदर में पूजा नहीं करने देते हैं और यह देखिए किसी ने मेरी बेटी को बलन पकड़ा दिया है और आगे चलने पर यहां पर यह देखिए कितने लंबे लाइन लगे हुए हैं इस लाइन में हम लोग भी लग गये हैं लगता है एक घंटा लग जाएगा क्योंकि बहुत लंबा लाइन है मंदिर तो बहुत दूर है और लाइन बाहर से ही लगे हुए हैं इतने लंबे लाइन में तो समय लगता ही है और फ्रेंड्स चलते चलते हम अंदर की गेट तक पहुँच चुके हैं जहां पर महिला और पुरुष लिखा हुए हैं तो आगे अनुमान जी का जैकारा लगाते हुए हम सब आगे बढ़ते हैं और बढ़ते बढ़ते ये देखिए हम पहुच चुके हैं मंदिर के अंदर तक आप भी दर्शन कर लीजी और यहां पर इरिक्षा में भगवान का प्रशाथ आ रहा है जो भंडारे में मिलने वाला है तो आगे का अंदर का एरिया आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है और कितना भक्ति पोन महौल है ये अंदर जाने का राश्ता है और यहां पर हन्मान जी के कितने सुन्दर भजन चल रहे हैं हम दर्शन करके आ चुके हैं और बाहर जहां भजन चल रहा है वहां पर बैठे हुए हैं और यह देखिए मेरी बेटी ठंडा पी रही है पानी और यहां पर सरवत वगर मिल रहे हैं और आगे यहां पर खेर का प्रशाद मिल रहे हैं मंतिर के अंदर भगवान की जो मूर्ती है उनका वीडियो नहीं बनाने देते तो मैं आपको नहीं दिखा पाई लेकिन बाहर का व्यू देख लीजिए कि कितना भक्ति पून वातवरण है और वीडियो देखके आपको अच्छा ही लगेगा क्योंकि हमारे श्रे राम जी के भक्त हनुमान जी का बर्थडे है और यह है बर्थडे सेलिब्रेशन तो आप भी देखिए और यहां पर देख सकते हैं कि भंडारे में कितने श्रद्धादू प्रशाद ग्रहन करने वैठे वे हैं हमने भी थोड़ा से प्रशाद लिया और फिर यहां से घर की तरफ निकल गया है हम लोग मंदिल से आ चुके हैं अब काफी रात हो गई गया लगव सारे ग्यारा बत चुका है तो अब हम लोग फ्रेश होएंगे खप्राचेंज करेंगी और सो जाएंगे तो आज का वीडियों आपको कैसा लगा कमेंच इसमें रही दो अरूरे गोंदि ऐडोटять हो तो सबहceğiz